आज हम दोनों बहनें आपके लिए बहुत ही प्यारा सा diy लेके आए हैं। नमस्ते, कैसे हो आप सब? होप करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज दोनों बहनें मिलके आपके लिए इस कुर्ती का रीयूज़ लेके आई हूँ और ये जो diy हर किसी को बहुत ही पसंद आने वाला है क्योंकि इसकी ज़रूरत सबको होती है। तो सबसे पहले हमने ओल्ड कुर्ती ले ली है जिसकी हमने स्लीव्स निकाल दी थी और इसकी साइड से हमने जो सिलाई थी वो निकाल ली है और इसमें से हमें जो कपड़ा है पूरा यूज़ कर लेंगे। और वैसे भी इस कुर्ती में से आप बहुत सारे diy बना सकते हैं। तो आज भी इस कुर्ती में से हम ऐसा ही प्यारा सा diy बनाएंगे जो आप सबको बहुत काम आने वाला है। तो रीना दीदी कटिंग कर रही है और मैं स्टिच कर रही हूँ। तो इसमें से मैंने दो बड़े बड़े दीदी ने रेक्टेंगल पीस कट कर दिए हैं और मुझे कमेंट आई थी क्विल्ट करना सिखाएं। तो यहाँ पे फॉर्म नॉन वन लिया है और देखिए यहाँ पे सीधी सी स्टिच की है और ट्वेंटी बाय फोर्टीन इंचज़ का है। अब हमने यहाँ पे दूसरी लाइन स्टिच की, आप देख सकते हैं पहले यहाँ पे स्टिच करना, फिर उसमें फाइव फिंगर की जगह छोड़ते हुए आपको सीधी सीधी लाइनें करनी है। देखिए नीचे हमने दोनों साइड एक खुला रखा है, वहाँ पे हमने स्टिच बिल्कुल नहीं किया। यहाँ पे फाइव फिंगर की जगह छोड़ते हुए सीधी सीधी लाइनें करनी है। फिर हम यहाँ पे ऐसी तिरछी लाइनें करनी है, तो तिरछी या फिर इस तरीके से आप बॉक्स भी बना सकते हैं। तो ये तरीके से आप अगर क्विल्ट करते हो तो कहीं भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई सलवटे नहीं आएंगे। दो पार्ट हमने रेडी किए, उसके बाद हम यहाँ पे राउंड शेप दे देंगे। तो देखिए मैं ये बड़ा सा ट्रैवल बैग बना रही हूँ, मैं और दीदी। तो इसमें हम क्रॉस नहीं कट करें, सिर्फ हल्का सा हम राउंड शेप दे रहे हैं ऊपर की ओर से। यहाँ पे आप स्क्वायर भी रख सकते हैं जिसे स्क्वायर पसंद है। अब हम अभी ही बनाते बनाते ही यहाँ पे सेंटर में नॉचेस लगा लेंगे, तो ये हमारा बैग बनता जाएगा और जो भी काम है वो होता जाएगा। बेल्ट हमारे रेडी हो चुके हैं और जिसका नाप है ट्वेंटी बाय वन इंचीज। सेंटर में हम ऊपर की ओर नॉचेस लगाएंगे जहाँ पे राउंड शेप, और दोनों साइड सेम नाप रखना है आपको। जितनी भी सेंटर में जगह रखनी है उतनी रख के बेल्ट को आपको अटैच कर लेना है कुछ इस तरीके से। देखिए जितनी भी हमें सेंटर में जगह रखनी थी उतनी हमने रख ली है। दोनों पार्ट हमारे रेडी हैं। अब इतना बड़ा बॉर्डर लेना है जिसका नाप है फोर्टी फोर बाय टेन इंचज़। देखिए मैं यहाँ पे ऐसे नाप ले रही हूँ क्योंकि मशीन के आगे ही मेज़र टेप लगी हुई है, तो आप ध्यान रखें स्क्रीन पे भी मैं ना, नाप लिख रही हूँ। और बॉर्डर को हमें सेंटर में नॉचेस लगाना है और फोर्टी फोर बाय टेन इंचज़ इसका नाप है। अब हम नॉचेस को मिलाते हुए यहाँ से स्टिच करेंगे। देखिए सीधी सीधी सी स्टिच करनी है, बॉर्डर को कहीं पे घुमाना नहीं है। दोनों नॉचेस मिलाए, सीधा सा स्टिच किया। अब उसी तरीके से दूसरा पार्ट लेना है और दोनों को नॉचेस ऐसे मिलाएंगे।
यहाँ से सीधा सा आपको स्टिच कर लेना है और आपका नोचिस मिलाते हुए दोनों साइड के पार्ट अटैच हो चुके हैं। अब देखिए, अगर आपका काम बाकी रह जाता है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि आपका जो चीज़ है वो घूमेगा नहीं। साइड के पार्ट को ऐसे फोल्ड करें और मार्किंग करें। उसी तरीके से दूसरी साइड का जो बॉर्डर है उसे भी मार्किंग करके ऊपर का जो राउंड था उसका नाप लें और ये ट्वेंटी बाय सेवन इंचज़ का बॉर्डर कट करें और इसमें सेंटर से कट करके जिप को अटैच कर लीजिए। जिप को अटैच करने के बाद आप टॉप स्टिच कर लीजिए। और देखिए थोड़ा सा मेरा वीडियो है ना स्टोरेज फुल होने की वजह से स्किप हो गया, इसी वजह से हमने डायरेक्टली जिप अटैच आ गई है। अब हम जिप के अंदर रनर डाल देंगे। जिप के अंदर रनर डालने के बाद ये जो मेन पार्ट हमने रेडी किया है उसे लीजिए और देखिए सेंटर में आपको रखना है, दोनों साइड वन वन इंचेस बड़ा रहेगा और स्टिच करके जोड़े। उसी तरीके से यहाँ पे दूसरी साइड आपको जोड़ना है। देखिए दूसरी साइड का जो बॉर्डर है, अब हम यहाँ क्या करेंगे, ये जो वन इंचेस एक्स्ट्रा है वो इस तरीके से क्रॉस में कट करेंगे। सेम दूसरी साइड से सारे कॉर्नर पे आपको सेम तरीके से ऐसे तिरछा आपको कट करना है, जो एक्स्ट्रा है वो कट करना है। उसके बाद ना आपको क्या करना है, अभी मेरी बहन मेरे लिए चॉकलेट लेके आई थी तो वही मैं खा रही थी। उसके बाद हम ऐसी स्ट्रिप लेंगे, यहाँ पे कवर सिलाई करेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पे साइड में पहले कवर सिलाई करनी है, उसी तरीके से दूसरी साइड भी आपको कवर सिलाई करनी है। तो यहाँ पे जो वेस्ट स्ट्रिप है या फिर कपड़ा है जो यूज़ कर के आपको अच्छा लगे वो यूज़ कर लीजिए और अच्छे से फिनिशिंग दे दीजिए। फिर यहाँ पे नीचे ये जो बॉर्डर है वहाँ से कॉर्नर से आपको पकड़ना है। देखिए ये जो पूरा साइड का पार्ट है उसे यहाँ पे अटैच करना है बॉर्डर के साथ। यहाँ से आप पकड़े और पूरा दूसरी साइड तक का जो बॉर्डर है वहाँ पे स्टिच करें। और ये जो ट्रिक है ना उसी तरीके से आप करोगे ना, जैसे हमने बॉर्डर को पहले सीधा सेंटर में अटैच किया, उसके बाद तो आपका ये कहीं किसी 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 की बैग है ना टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है, तो ऐसी नहीं होगी और आपको परफेक्ट नाप भी मिलेगा, छोटा बड़ा भी नहीं होगा। और इसी तरीके से आप रेक्टेंगल पीस बना के भी स्टिच कर सकते हो। अब हम दूसरी साइड करेंगे रेडी। यहाँ पे ऐसे पूरे राउंड में आपको कर लेना है स्टिच। धीरे धीरे से आपको दोनों साइड का बॉर्डर अटैच करना है। उसके बाद हमने जैसे साइड में कवर सिलाई करा था ना, वैसे ही यहाँ पे भी आपको कवर सिलाई करनी है। वैसे ही आपको स्ट्रिप को लेना है, फिर ये जो रफ दिख रहा है वहाँ पे उसके ऊपर फोल्ड करते हुए अटैच करना है। देखिए बड़ा सा, बहुत ही बड़ा सा हमने ट्रैवल बैग बना लिया है। होप करती हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा और आप अभी छुट्टियों में घूमने जाओ तो ऐसा खुद का बनाया हुआ ट्रैवल बैग यूज़ करना। तो देखिए ये दोनों साइड हमने कवर सिलाई की, अब हम इसे सीधा कर लेंगे। बहुत बहुत सारे कपड़े इसमें आ जाएंगे। बहुत ही बड़ा ट्रैवल बैग है और बहुत ही यूज़फुल है और किसी को पता भी नहीं चलेगा ये ओल्ड कुर्ती से बना है।
तो कैसा लगा आइडिया मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे आइडिया के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत, वंदे मातरम।